Hello friends, Ruby's cookbook channel में आप सभी का स्वागत है।
आज मैं शेयर करूंगी पटल पोस्तो की रेसिपी, तो चलिए बनाते हैं। पटल पोस्तो बनाने के लिए मैंने लिया आधा किलो पटल। इसको अच्छे से साफ़ करके एजेस काट ली हूँ और एक पटल को चार पीस में काटी हूँ। तो चलिए चलते हैं पैन के तरफ। देखिए पैन गरम हो चुकी है और इसमें मैं डीप फ्राई के लिए ते, तेल डाली हूँ। तो सारे पटल को मैं थोड़ा-थोड़ा करके डीप फ्राई करूँगी। तो चलिए डाल देते हैं पटल को और तीन चार मिनट के लिए इसको फ्राई करेंगे।
पटल को आप डीप फ्राई ना करना चाहें तो ना करें, आप थोड़ा तेल में भी फ्राई करके भी आप पटल पोस्तो बना सकते हैं। मसाले वाले पटल तो आपने बहुत बार खाए होंगे, एक बार इस तरह से बनाइए, बहुत टेस्टी लगती है। चार पाँच मिनट हो गई है और पटल भी थोड़ा गोल्डन कलर का हो गया है। तो चलिए अब पटल को निकाल लेते हैं। इसी तरह से और भी पटल जो है सारे पटल को तेल में डाल देती हूँ और उसे भी तीन चार मिनट के लिए गोल्डन ब्राउन होने तक उसको डीप फ्राई कर लेंगे। तो देखिए तीन चार मिनट हो गई है और ये पटल भी फ्राई हो गई है। तो इसे भी मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। अब मैं उसी कढ़ाई का तेल में ऐड करूँगी एक तेज़पत्ता, दो सूखी मिर्च और एक चम्मच जीरा। इसको थोड़ा सा चला लेंगे। अब मैं ऐड करूँगी बड़े स्लाइस में कटा हुआ तीन प्याज और इसको मैं चला लूँगी। प्याज को तीन चार मिनट भूनने हैं और थोड़ा सा हल्की कलर आ जाएगी और सॉफ्ट हो जाएगी तो इसमें आगे का प्रोसेस करेंगे। तीन चार मिनट हो गए हैं और प्याज भी थोड़ा सॉफ्ट हो गई है और भुन गई है। प्याज को जितने अच्छे से भुनिएगा प्याज पटल पोस्तो का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी दो कटा हुआ टमाटर, दो कटी हुई हरी मिर्च और इसको चला लेंगे। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। अब इसे अच्छा से चला लेंगे और मिक्स कर लेते हैं। इसी तरह से एक दो मिनट अच्छे से मसालों को मिक्स कर लेंगे और धीमे आंच में इसको पकने देंगे। टमाटर को सॉफ्ट होने तक तीन चार मिनट के लिए इसे ढक देती हूँ।
तो चलिए ढक्कन हटा के देख लेते हैं। देखिए टमाटर सॉफ्ट हो गई है और आप बीच बीच में मैं चला के चेक की हूँ कि टमाटर सॉफ्ट हुए कि नहीं। देखिए प्याज टमाटर अच्छे से मिल गई है और मिक्स हो चुकी है एकदम। तो इसमें ऐड करूँगी तीन से चार चम्मच पिसा हुआ पोस्तो। पोस्तो में मैं थोड़ा सा लहसुन तीन चार कली और दो हरी मिर्च काट, दो हरी मिर्च को पीस लिया है। अब मैं इसे चला लेती हूँ और कटोरी में थोड़ा सा पोस्तो थे तो उसे मैं पानी के साथ ऐड कर लेती हूँ। चलिए अब मिक्स कर लेते हैं। पोस्तो अच्छे से मिक्स हो गई है तो अब मैं ऐड कर देती हूँ फ्राई किया हुआ पटल। पटल ऐड कर चुकी हूँ, इसे अच्छे से चला लेंगे, अच्छे से मिक्स हो जाएगी। तो इसको एकदम लो फ्लेम कर दूँगी और ढक्कन से ढक दूँगी। तो देखिए अच्छे से मिक्स हो गई है। चार पाँच मिनट के लिए ढक्कन ढक देती हूँ। चार पाँच मिनट हो गए हैं, ढक्कन हटा के चेक करती हूँ। देखिए कितने अच्छे से दिख रहे हैं, टेस्टी टेस्टी, बहुत अच्छा पोस्तो का स्मेल आ रहा है और पोटल पोस्तो रेडी है। तो चलिए गैस का फ्लेम ऑफ करते हैं और इसे बोल में सर्व करती हूँ। ये पटल पोस्तो बहुत टेस्टी लगती है। आप इसे पटल पोस्तो पराठे के साथ, चावल के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगती है।
अगर ये पटल पोस्तो की रेसिपी अच्छी लगे तो please like and subscribe to my channel. Thank you for watching.